आज मैं बात करने वाली हूँ गर्मी के मौसम में चक्कर आने की समस्या और उसके उपचार के बारे में। तो चलिए जानते हैं। जब भी ठंड के बाद गर्मी का मौसम आता है तो हमारे शरीर को मौसम के हिसाब से एडजस्ट होने में थोड़ा समय लगता है। धीरे धीरे हमारा शरीर गर्मी के अनुकूल बन जाता है। कुछ लोगों को ख़ास तौर पर गर्मी के दिनों में तब चक्कर आते हैं जब वे लंबे समय से बैठे होते हैं और उठकर चलने लगते हैं। दरअसल ऐसा इसलिए होता है जब ब्लड प्रेशर में अचानक से बदलाव आता है और इस कारण से अचानक से चक्कर आ जाता है। इस स्थिति को आर्थोस्टेटिक हाइपोटेंशन कहा जाता है। तो आइए जानते हैं बार बार चक्कर आने के कुछ घरेलू उपचार और कुछ ayurvedicmedicine के बारे में। तो पहला है, बॉडी को डिहाइड्रेट रखें। यदि ज़्यादा गर्मी होने के कारण बार बार चक्कर आ रहे हैं तो अपने शरीर में पानी की कमी बिल्कुल भी होने न दें। नियमित रूप से पानी पीते रहें, जिससे आपके सिस्टम को शरीर ठंडा रखने में मदद करेगी और चक्कर आने की समस्या नहीं रहेगी। दूसरा है, नींबू पानी पिएं। गर्मी के दिनों में बार बार चक्कर आने की समस्या से आप सभी परेशान हैं तो आप नींबू पानी पीजिए, इससे काफ़ी फ़ायदा मिलेगा। रोज़ाना एक गिलास पानी में आप नींबू निचोड़कर उसका सेवन ज़रूर कीजिए। आप सलाद या फिर किसी अन्य चीज़ में डालकर भी नींबू का सेवन कर सकते हैं। तीसरा है अदरक की चाय का सेवन। कुछ लोगों को गर्मी में चाय पीने की बहुत ही आदत होती है, जो चक्कर आने की समस्या को बढ़ा सकती है। ऐसे में आपको अदरक की चाय पीते रहना चाहिए, जो शरीर में ब्लड सर्कुलेशन को बढ़ाती है और चक्कर आने जैसे लक्षणों को कम करती है। चौथा है पुदीने की तेल की मालिश। आप आधा चम्मच पुदीने के तेल में नारियल तेल मिलाकर उससे सिर में अच्छे से मालिश करें। इससे चक्कर आने की समस्या में काफ़ी हद तक आराम मिलता है। पांचवा, फलों का जूस पीजिए। गर्मी के दिनों में अक्सर पसीने निकलने की वजह से शरीर में बहुत सारे पोषक तत्वों की कमी हो जाती है। ऐसे में फलों का जूस पिएं और फलों में कई विटामिन्स, मिनरल्स होते हैं जो शरीर को ठंडक प्रदान करते हैं। छठवां है सूखा धनिया। चक्कर आने की समस्या से छुटकारा पाने के लिए सूखा धनिया काफ़ी फ़ायदेमंद हो सकता है। इसे रात में एक गिलास पानी में भिगा कर रख दें, सुबह उठकर छान कर पी लें। इससे चक्कर आने की समस्या दूर हो जाती है और पेट भी ठीक से साफ हो पाता है। सातवां है पंचकर्म शिरोधारा। अगर आप चक्कर आने की समस्या से ज़्यादा ही परेशान हैं तो पंचकर्म में शिरोधारा आयुर्वेदिक चिकित्सा अपनाइए, इससे आपको तुरंत ही लाभ मिलेगा। आठवां है पतंजलि मेधावटी। इसका सेवन आप दिन में दो बार दूध के साथ ज़रूर सेवन करके देखिएगा, इससे भी बहुत ही जल्दी आराम मिलता है। तो आप सभी इन सभी चीज़ों को अपनाकर ज़रूर देखिए और मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिए। धन्यवाद।